Hello everyone, once again welcome back to my channel. तो आज का वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट वीडियो होने वाला है, यानी कि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ साड़ियों का ह्यूज कलेक्शन। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में डिज़ाइनर साड़ियाँ मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी और ये सभी हैं from Ajmera fashion Surat. Ajmera fashion Surat India की बहुत ही बड़ी कंपनी है। ये एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। ये सारे एथनिक वियर मैन्युफैक्चर करती है, यानी कि आपको यहाँ पे suit, kurta palazzo set, kurtis, साड़ियाँ और जितने भी एथनिक वियर होते हैं, इंडियन वियर होते हैं, वो सभी अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएंगे, क्योंकि ये इंडिया की बहुत ही बड़ी होलसेल कंपनी है। तो यहाँ से आप दो तीन पीसेस बाय नहीं कर सकते। ये एक होलसेल कंपनी है। ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जो अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं घर से, या फिर जिनका अपना एक बिजनेस है तो वो इस कंपनी के साथ जुड़ के अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। या फिर आप एक साथ परचेजिंग करना चाहते हैं तो आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारा डिज़ाइनर कलेक्शन अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएगा। इनके पूरे कंपनी की डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दी है। वहाँ पे मैंने इनके कॉल और व्हाट्सएप नंबर मेंशन कर दिया है। आप यहाँ से इन्हें कॉल और व्हाट्सएप पे मैसेज करते कर सकते हैं अगर कुछ भी आपको इंक्वायरी करनी हो। और इनका एक यूट्यूब चैनल भी है, उस यूट्यूब चैनल का लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप वहाँ से जाके उसे यूट्यूब चैनल को भी चेकआउट कर सकते हैं फॉर मोर इंक्वायरीज़। अब आगे की जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ के रिप्रेजेंटेटिव आपको बताएंगे। तो चलिए without any late video start करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय अजमेरा, Ajmera Fashion से एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel Ajmera fashion में। तो दोस्तों शुरू करता हूं मैं आज कुछ सिल्क के आइटम से, जिनको कि आप महाराष्ट्र में पैठनी साड़ी बोला जाता है, उड़ीसा में संबलपुरी साड़ी बोला जाता है, साउथ में उसको आप कांचीपुरम साड़ी बोल देते हैं। तो वो सब साड़ियाँ सिंथेटिक में किस तरीके से डेवलप होती है वो भी मैं आपको बताऊंगा और वो प्रोडक्ट मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले मैं जो साड़ी आपको दिखाने जा रहा हूँ ये पैठनी साड़ी हम लोग इसको बोलते हैं। महाराष्ट्र में बहुत ही ज़बरदस्त इसकी डिमांड रहती है। ऐसे तो आजकल सभी जगह ये साड़ियाँ चलने लग गई है, पर महाराष्ट्र में इसको पैठनी साड़ी बोला जाता है। ये देखिए, ये प्योर सिल्क की साड़ी लगती है। इसका लुक आप देखेंगे, ये पूरी विविंग साड़ी है, कहीं भी इसमें कलर का कॉम्बिनेशन कोई भी ऊपर से प्रिंट किया हुआ नहीं है। जो भी आप देख रहे हैं टोटल साड़ी ये बनी हुई है धागों से। जो भी आपको डिफरेंट कलर दिख रहे हैं वो सब धागे यूज़ किए हुए हैं अलग-अलग। तो बहुत ही सुंदर साड़ी है, बहुत ही प्यारी इसकी मैचिंग है। इसमें कलर्स वगैरह आते हैं काफ़ी।
और ये इसका ब्लाउज़ है, ये देखिए ब्लाउज़ पे वहाँ पे इस पे बॉर्डर बना दिया है जो दोनों साइड पट्टी के अंदर आएगा। कपड़े की क्वालिटी आप देखें तो बहुत ही स्मूथ और बहुत ही प्यारी क्वालिटी है। लीची बेस हमने लिया है इसके ऊपर। बाकी जो सिल्क का बीच में आप काम देख रहे हैं, ये मोर बना हुआ है ऑल ओवर पूरी बॉडी के अंदर डिज़ाइन पे, और यही मोर का ही पल्लू दिया हुआ है, पिकॉक का पल्लू। तो साड़ी बहुत सुंदर लगती है पहनने के बाद। अगर इस साड़ी का लुक अपन देखने जाएं तो कुछ इस तरीके का लुक ये साड़ी का नज़र आएगा। बहुत ही सुंदर साड़ी लगती है इसके पहनने के बाद। नेक्स्ट आइटम मैं दिखाऊं कुछ इस तरीके का है। देखिए ये येलो और मैरून का बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। ये देखिए इसको नायलॉन बेस बोलते हैं। पूरा ये विस्कोस जरी है इसके ऊपर, जो ये जरी का काम देख रहे हैं आप, ये खाली जो कलर जो चढ़ता है ये खाली कपड़े कपड़े के ऊपर चढ़ता है और इसके ऊपर कोई भी कलर चढ़ता नहीं है जरी के ऊपर। इसी तरीके से देखिए यहाँ पे भी ये जरी जो है विस्कोस की जरी है और नीचे का बेस जो है वो नायलॉन है जिसके ऊपर हमने रेड कलर किया है। ये मर्ज होते हुए भी आप देख सकते हैं और ये स्टाइल नीचे बॉर्डर में कलर कर दिया गया है। ये कॉन्सेप्ट भी बहुत अच्छा है, पूरा नायलॉन बेस है। ये पूरी ऑल ओवर साड़ी है। ये ब्लाउज़ की अगर मैं बात करूं तो देखिए ये कुछ इस तरीके का इसका ब्लाउज़ है। ये फ्रंट और बैक दोनों बने हुए हैं, दोनों साइड में बाहाँ के ऊपर ये बॉर्डर आ जाएगा। ये भी नायलॉन बेस का ही ब्लाउज़ है। इसको साउथ में आप कांचीपुरम साड़ी बोलते हैं, जैसे जो साउथ की प्योर Silk saree आती है इसको आप वही बोल सकते हैं। देखिए कुछ लुक इसका इस तरीके का आएगा पहनने के बाद में। साड़ी बहुत ही सुंदर सिंगल कलर की साड़ी है, एक ही कलर इसमें रहता है। पूरा टोन टू टोन लिया हुआ है, कहीं एक धागा अप कर दिया है, कहीं एक धागा डाउन कर दिया है कलर कॉम्बिनेशन। ये इसका पल्लू है और ये बॉडी है इसकी, देखिए, और ये ब्लाउज। पूरा लुक जो है कपड़े का वो सिल्क बेस्ड लिया है हमने। ये वहाँ पे दोनों साइड पट्टी आ जाएगी। तो साड़ी बहुत ही सुंदर है। ये सब चीज़ों के अंदर आपको ये सब आइटम, जैसे अगर आप कलर लेना चाहते हैं तो कलर कॉम्बिनेशन भी मिलेगा, और अगर आप चाहते हैं कैटलॉग लेना, एक ही कैटलॉग के अंदर 10 डिज़ाइन, 8 डिज़ाइन, 6 डिज़ाइन, इस तरीके से भी आप कैटलॉग चूज़ कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको एक पीस दिखाऊं, इस तरीके से कैटलॉग वगैरह नज़र आते हैं। अब मैं इसके बाद नेक्स्ट आइटम जो लेने वाला हूं वो मैं कुछ प्रिंटेड साड़ियाँ आपके पास दिखाऊंगा मैं आपको, जिनमें वर्क भी किया हुआ रहता है और वो प्रिंट भी रहती है साड़ी। ये देखिए, ये पूरी डिजिटल प्रिंट साड़ी है, ये जो आप देख रहे हैं ये पूरा डिजिटल मशीन पे छपी हुई रहती है ये साड़ी। इसकी सबसे बड़ी ख़ास बात ये है कि ये आप अगर दस साड़ी छपवाना चाहते हैं तो दस साड़ी छप सकती है, सौ साड़ी छपवाना चाहते हैं तो सौ साड़ी भी छप सकती है। इसका लुक कुछ इस तरीके का है। ये भी बहुत प्यारा कॉम्बिनेशन है, बहुत ही सुंदर साड़ी लगती है। कलर कॉम्बिनेशन जब डिजिटल मशीन पे छपता है तो कलरों का गेटअप जो है वो थोड़ा डिफरेंट ही नज़र आएगा आपको, उठते हुए कलर आएंगे सारे। ये देखिए, बहुत प्यारी साड़ी है, बहुत ही सुंदर साड़ी है, कॉम्बिनेशन भी बहुत लाजवाब लिया है। और ये इसका ब्लाउज़ हो गया है। ये देखिए, ये डिजिटल प्रिंट की साड़ी मैंने आपको दिखाई है। इसी तरीके के मैं और पीस आपको नज़र करवाता हूँ। इसमें अलग-अलग बेस के ऊपर अलग-अलग डिज़ाइन प्रिंट होती है। ये देखिए, ये नेक्स्ट पीस मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये सिल्क बेस के ऊपर लिया है हमने, पूरा शाइनिंग वाला कपड़ा है और प्रिंट जो आप देख रहे हैं, जैसा कि मैंने पहले भी बताया आपको, ये डिजिटल प्रिंट है पूरा। साड़ी का लुक कुछ इस तरीके का आपको नज़र आएगा पहनने के बाद में। ये भी बहुत प्यारी और रिच साड़ी लगती है। आजकल ये प्रिंटिंग बहुत ज़बरदस्त चली हुई है। आ, हमने एक बार शायद पहले एक वीडियो के अंदर आपको इसकी मशीनों की प्रिंटिंग भी दिखाई थी कि किस तरीके से ये प्रिंट होती है। कंप्यूटर में पूरी डिज़ाइन बनती है, फिर वो पेपर के ऊपर आती है, पेपर से फिर साड़ी के ऊपर आती है। इस तरीके से ये प्रिंट होता है। फिर कभी दूसरा वीडियो जब दिखाएंगे तो आपको पूरा इसका डिजिटल प्रिंट का प्रोसेस हम आपको पूरा दिखाएंगे, कैसे प्रिंट होती है और कैसे क्या होती है। समय की मर्यादा होने की वजह से ज़्यादा मैं आपको टाइम नहीं लूँगा, कम से कम समय के अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ दिखा सकूं, कुछ इस तरीके का मैं काम करूं। ये देखिए, ये जो आप देख रहे हैं ये पूरा वीविंग पल्लू है। ये वीविंग पल्लू हमने छोड़ दिया है और इसके बाद पूरा डिजिटल प्रिंट किया है। ये देखिए, ये साड़ी भी बहुत सुंदर लगती है। इसके अंदर भी डिज़ाइनें अलग-अलग आती है। मैं आपको इसका कैटलॉग दिखवाऊँ। ये देखिए, पूरा वीविंग आइटम आता है। ये जो चेक्स आप देख रहे हैं फुल वीविंग में है। पूरा साड़ी के अंदर जरी का कॉम्बिनेशन है। ये देखिए, जरी कॉमन रहती है, कलर कॉम्बिनेशन साड़ी के चेंज कर दिए गए हैं। ये देखिए, सारे कलर जो है ना लाजवाब कलर है। एक एक कलर जो है उठ के आता है। ये आठ कलर हमने इसके बनाए हैं। तो बहुत सुंदर कैटलॉग है, बहुत प्यारी साड़ी है और बहुत ही रिच लगती है ये।
नेक्स्ट पीस मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये भी सिल्क बेस पे ही है, ये एम्ब्रॉयडरी के साथ है। इसमें ये देखेंगे आप, ये एम्ब्रॉयडरी किया हुआ है पूरा जो आप देख रहे हैं। ये देखिए, ये पूरी साड़ी के अंदर बुट्टे लिए हैं, एक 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 जो आप देख रहे हैं एम्ब्रॉयडरी, ये पूरा फुल धागों से काम किया हुआ है, जरी कॉम्बिनेशन है। ये साड़ी का लुक भी बहुत सुंदर है, प्योर सिल्क बेस है ये। आ, कुछ साड़ी का ये दूसरे कलर की फ़ोटो है, देखिए कुछ इस तरीके से। इसका एक कलर और आता है, जैसे चार कलर की मैचिंग आती है तो इसका दूसरा कलर ये है। इस तरीके से ये साड़ी आपको देखने को मिलेगी। साथ ही दोस्तों मेरी आपसे एक गुजारिश है, अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं, किसी भी तरीके के बिज़नेस में अगर आप पहले से कर रहे हैं या नया करना चाहते हैं, तो खाली छोटा सा एक डिफरेंस मैं बताऊं आपको, ये बिज़नेस आपके लिए बहुत इजी है। जो कपड़े का बिज़नेस मैं बता रहा हूँ, जो वुमेंस वेयर का बिज़नेस मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी किसी भी बिज़नेस की तुलना में ये बिज़नेस सबसे इजी है, क्योंकि इसके लिए आपको किसी भी तरीके की शुरुआत करने के लिए कोई शॉप खरीदने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी स्टाफ रखने की ज़रूरत नहीं है। आप खुद अगर आप अपने परिवार के साथ, आपकी फैमिली आपको मंजूर करती है, तो आप ये बिज़नेस आराम से कर सकते हैं, अपने घर से कर सकते हैं। ना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है और ना ही किसी बहुत ज़्यादा ताम झाम की आपको ज़रूरत इसकी पड़ती है। नेक्स्ट आइटम के पास मैं जाता हूँ दोस्तों, ये भी सिल्क बेस का ही आइटम है, घटचोला जिसको बोलते हैं, पटोला स्टाइल साड़ी। ये भी बहुत सुंदर साड़ी है। ये देखिए, ये भी नायलॉन बेस की साड़ी है दोस्तों। ये देखिए, ये पूरा पल्लू जो है ब्लू किया हुआ है अलग से, और बॉर्डर इसका पूरा ब्लू किया हुआ है। बाकी पूरी साड़ी ये देखिए रेड कलर से इसको बनाया हुआ है। बहुत ही सुंदर साड़ी लगती है। कुछ मैं आपको इसका ब्लाउज़ वगैरह भी दिखा दूं पहले, उसके बाद मैं इसका लुक भी आपको दिखाऊंगा। जैसा पल्लू का कॉम्बिनेशन दिया है उसी कॉम्बिनेशन में ब्लाउज़ को भी जो है ब्लू किया हुआ है। देखिए साड़ी का लुक कुछ इस तरीके से ये नज़र आएगा। ये इसी साड़ी का दूसरा कलर है जिसमें हमने ऑरेंज और मैरून का कॉम्बिनेशन लिया है, और ये जो आप देख रहे हैं रेड और ब्लू का कॉम्बिनेशन है। सारे कॉम्बिनेशन बहुत अच्छी साड़ी लगती है। इसके छः कलर आते हैं, छहों कलर बहुत ही लाजवाब होते हैं। तो जो प्रोडक्ट मैंने दिखाए, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को दोस्तों पसंद आए होंगे। इस इन प्रोडक्ट में हम कुछ कैटलॉग वगैरह भी देते हैं, जैसे कि ये पैकिंग जाती है इसकी। अगर आप मैचिंग लेते हैं तो उसमें चार कलर या छः कलर आते हैं, और अगर आप कैटलॉग लेते हैं तो कुछ इस तरीके से अलग-अलग डिज़ाइन को कैटलॉग आते हैं। तो अगर आप जैसे ये दस पीस का कैटलॉग है, दसों के दसों पीस अलग हैं इसके अंदर, तो अगर आप छोटा सा बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं और आपने अगर हमारे यहाँ से 10 कैटलॉग मंगवा लिए हैं तो 10 कैटलॉग में 10-10 डिज़ाइन करके आप 100 पीस हमारे यहाँ से मंगवाते हैं। 100 पीस के अंदर 100 डिज़ाइन आपको मिल जाती है। एक रिटेलर के लिए इससे बड़ा कॉम्बिनेशन कोई नहीं हो सकता है, पूरी रेंज उसके यहाँ तैयार हो जाती है। तो इस तरीके से आप ये कैटलॉग्स हमारे यहाँ से मंगवा सकते हैं, पैकेट हमारे यहाँ से मंगवा सकते हैं। 8 पैकेट, 10 पैकेट, जितने भी आपको रिक्वायरमेंट होती है, आपको लगता है कि भाई आप इतने से बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं, तो वो आप हमारे यहाँ ऑर्डर देके मंगवा सकते हैं। ऑनलाइन भी आप परचेज कर सकते हैं। दिए गए व्हाट्सअप नंबर के ऊपर आप हाई लिख के भेज दीजिए खाली, या उस पर कॉल भी कर सकते हैं। हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी। जिस कोई भी आपको कोई भी समस्या आपको ऐसी लगती है जो कि आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आप उस पर कॉल करके उनसे उस समस्या का समाधान ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।